जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कुछ समय पहले जब सीमा पर डोकलाम विवाद हुआ था, तब उस समय एक थ्योरी चली थी। थ्योरी चली थी कि कोविड वायरस के कारण चाइना में जो वहाँ के लोग हैं वो चाइना की गवर्नमेंट के ही खिलाफ जाकर बात कर रहे हैं। ऐसे में चाइना ने जानबूझकर डोकलाम में विवाद खड़ा किया, जिससे कि पब्लिक के अंदर की देशभक्ति जागे और देश के प्रति एकजुट होकर सोचने के लिए मजबूर हो जाए। अब आप सोचेंगे कि इस वीडियो में जिसमें कि हम लोग बॉलीवुड के बारे में बात करने वाले हैं, मैं चाइना की बात क्यों कर रहा हूँ। दरअसल ऐसा ही कुछ सिनेरियो अभी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आने वाली तेईस तारीख को रोहित शेट्टी की सर्कस मूवी रिलीज होने वाली है। ऐसे में उस मूवी के सामने बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में बहुत हद तक पॉसिबिलिटी है कि जी स्टूडियोज फवाद खान की The Legend Of Maula Jatt, जो कि पाकिस्तान की एक काफ़ी बड़ी हिट मूवी है, उसको रिलीज़ कर सकते हैं। अब देखिए, पाकिस्तान की मूवी भारत में रिलीज़ होगी तो उसका विरोध होना तो बिल्कुल शत प्रतिशत तय है। अगर विरोध नहीं होगा तो ये एक अतिशयोक्ति होगी। विरोध होना क्यों तय है? क्योंकि आप देखिए कि अभी कुछ समय पहले आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा आई थी। लाल सिंह चड्ढा काफ़ी अच्छी मूवी थी, लोगों ने बताया। उस मूवी में पाकिस्तान का भी एंगल दिखाया गया था और उसमें कोई गलत चीज़ नहीं दिखाई गई थी। लेकिन इन सभी चीज़ों के बावजूद भी लाल सिंह चड्ढा को वहाँ पर बैन किया गया था। क्यों बैन किया गया था? क्योंकि जो भी भारत और पाकिस्तान के संबंध चल रहे हैं, उन संबंधों को देखते हुए कई सारे ऐसे ट्रेड रिलेशंस हैं जो कि भारत पाकिस्तान के बीच में बंद हैं और उन्हीं की वजह से ये मूवी भी वहाँ रिलीज़ नहीं हुई। तो ऐसे में भारत में आखिर कोई कैसे पाकिस्तानी मूवी रिलीज़ कर सकता है? लेकिन इसके पीछे जो एक और थ्योरी चल रही है सर्कस को हिट कराने की, शायद वो आपको जानने में दिलचस्पी हो। आमिर खान अपनी फिल्म लाल सिंह चड्ढा को पाकिस्तान में रिलीज करना चाहते थे। लाल सिंह चड्ढा असल में टॉम हैंक्स की फॉरेस्ट गंप का एक ऑफिशियल रीमेक थी। फॉरेस्ट गंप के डिस्ट्रीब्यूटर्स ने ही लाल सिंह चड्ढा का भी विदेशी राइट्स लेके रखे थे। ये पाकिस्तान में रिलीज भी इसको करना चाहते थे, लेकिन आखिरी तक बात बन नहीं पाई। पाकिस्तान में बॉलीवुड कंटेंट का एक तगड़ा बाजार है, लेकिन उरी अटैक, घाटी में कुछ और आतंकी हमलों के बाद भारत की जवाबी एयर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक के साथ ही वहां भारतीय फिल्में बैन हो गई। भारत में भी वैसे ही हुआ। बावजूद कि बॉलीवुड के तमाम फिल्म मेकर्स का पाकिस्तानी मेकर्स के साथ संबंध काफ़ी अच्छा है और बरकरार भी, लेकिन बॉलीवुड मेकर्स को भी सार्वजनिक रूप से पाकिस्तान के साथ दोस्ती को विराम देना पड़ा और इसका नतीजा ये रहा कि बॉलीवुड में पाकिस्तानी मेकर्स पर अघोषित बैन लग चुका है। लेकिन अब पाकिस्तान की film The Legend of Maula Jatt को भारत में व्यापक रूप से रिलीज करने की तैयारी की जा रही है। ये फवाद खान की एक्शन एंटरटेनर मूवी है। पाकिस्तान के इतिहास की इकलौती ऐसी मूवी है जिसने ग्लोबली पिछहत्तर, सौ, डेढ़ सौ और दो सौ करोड़ रुपए की कमाई करी है। फवाद भारत के लिए अपरिचित नाम भी नहीं है। भारत पाकिस्तान के रिश्ते खराब नहीं होते तो शायद वो आज की तारीख में बॉलीवुड के स्थापित सुपरस्टार्स में से एक होते। दर्शकों ने उन्हें सोनम कपूर की खूबसूरत में देखा, कपूर एंड सन्स में देखा। कपूर एंड सन्स को करण जौहर ने ही प्रोड्यूस किया था। वहीं फवाद करण की एक और फिल्म ए दिल मुश्किल में भी गेस्ट अपीयरेंस में नजर आ चुके हैं। बॉलीवुड में फवाद और करण के बीच दोस्ती चर्चा में रही। अभी हाल ही में कुछ खबरें ऐसी भी आई थी जिसमें कहा गया था कि करण जौहर ने अरब में फवाद की मूवी को जाकर देखा था, लेकिन भारत में फवाद की मूवी को करण जौहर डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं। सोर्सेज के हवाले से बॉलीवुड हंगामा ने बताया कि इसे जी स्टूडियो डिस्ट्रीब्यूट करने जा रहा है और फिल्म को तेईस दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज करने की तैयारी है। और इसी दिन रोहित शेट्टी की कॉमेडी ड्रामा मूवी सर्कस भी रिलीज की जाएगी। याद नहीं आता कि भारत ने कब किसी पाकिस्तानी फिल्म को डिस्ट्रीब्यूट करने में इस तरह की दिलचस्पी दिखाई।
वो भी एक ऐसे राजनीतिक माहौल में जब भारतीय समाज पाकिस्तान से किसी भी तरह के संबंध नहीं रखना चाहता। दोनों देशों के बीच तमाम तरह के रिश्ते ठप हैं और मज़ेदार बात तो यह है कि पहल भारत कर रहा है। अब क्या कोई ये कैंपेन स्ट्रैटेजी है, ये एक सोचने वाली बात है। क्यों? क्योंकि रोहित शेट्टी की सर्कस के लिए स्ट्रैटेजी ये हो सकती है या फिर उसके आगे भी कुछ और। बिल्कुल सभी चीज़ों के ऊपर हम लोग बात कर सकते हैं। जहाँ तक बात रोहित शेट्टी की है तो देखिए उनका अपना खुद का एक ऑडियंस बेस है। उन्होंने मुश्किल से मुश्किल हालात में भी अपनी फिल्मों को कामयाब बनाया है। यहाँ तक कि वो अपने कंटेंट की वजह से लिबरल्स के निशाने पर भी आते रहे। पिछले साल जब कोविड के ठीक बाद सिनेमाघरों की हालत काफ़ी ख़राब थी, ऐसे में अब तमाम तरह के प्रतिबंध भी लगे हुए थे, तब रोहित शेट्टी ने सूर्यवंशी से कमाई करके कीर्तिमान बनाकर ट्रेड सर्किल को चौंका दिया था। लिबरल्स ने इस मूवी के ऊपर आरोप लगाए थे कि आतंकवाद के नाम पर मुस्लिमों को बहुत खराब तरीके से प्रेजेंट किया गया। उनकी सिंघम पर भी आरोप लगे थे कि पुलिस तंत्र को यहाँ पर भड़काया जा रहा है। बावजूद कि सर्कस को लेकर माना जा रहा है कि वो बेहतर परफॉर्म करेगी, उसे कामयाबी के लिए किसी कंट्रोवर्सी की ज़रूरत नहीं है। और अब यहाँ पर सवाल यह है कि सर्कस के सामने पाकिस्तानी फिल्म क्यों? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये संदेश दिया जाए कि रोहित अपनी फिल्म की कामयाबी के लिए चारे के तौर पर फवाद की फिल्म का इस्तेमाल कर रहे हैं। रिलीज के बाद पाकिस्तानी फिल्म का विरोध होना तय है और सर्कस कामयाब होती है तो मतलब आप समझ जाइए कि ये बात कहीं ना कहीं स्टैब्लिश हो जाएगी कि रोहित की बैकडोर कैंपेन स्ट्रेटजी थी फवाद की मूवी को रिलीज करना, जबकि इसका मकसद कुछ और दूसरा हो सकता है। यानी बॉलीवुड की कुछ फिल्मों के लिए पाकिस्तान में एक तार्किक रास्ता बनाना हो, उनके ईगो को संतुष्ट कराना हो कि देखो भाई भारत ने पहले हमारी फिल्म दिखाई तो अब हमें भी उनकी फिल्म दिखा देनी होगी, तो अब हमें भी उनकी फिल्म दिखा देनी चाहिए। पायरेसी की ज़रूरत ही नहीं। खान सितारों की चार बड़ी फिल्में वैसे भी अगले साल की शुरुआत में रिलीज होने जा रही हैं। शाहरुख खान, सलमान खान तो पाकिस्तान में बहुत बड़े स्टार हैं ही। दोनों की टाइगर थ्री और पठान बनकर तैयार है। इसे करण जौहर के ही रिश्तेदार आदित्य चोपड़ा की यशराज फिल्म ने बनाया है। करण जौहर आदित्य की सगी बुआ हीरू जौहर के बेटे और पंजाबी भी हैं। फवाद भी पंजाबी है और मौलाना जट असल में पंजाबी फिल्म ही है। अब चूंकि ये पाकिस्तान की पहली फिल्म है जिसने बेशुमार कामयाबी हासिल करी है, तो एक अच्छा कंटेंट के नाम पर इसे रिलीज़ करने का तर्क दिया जा सकता है। मौलाना जट अगर भारत में रिलीज़ होती है तो आगे टाइगर और पठान को पाकिस्तान में रिलीज़ करने की ज़मीन भी तैयार हो जाएगी। पठान जनवरी में आएगी और उसके बाद सलमान खान की टाइगर, शाहरुख की कुछ और फिल्में भी आगे रिलीज़ होंगी। सलमान और शाहरुख का पाकिस्तान में ज़बरदस्त क्रेज़ है, उन्हें काफ़ी पसंद किया जाता है। पाकिस्तानी दर्शकों को लुभाने के लिए बॉलीवुड की फिल्मों में क्या क्या होता है हम सभी जानते ही। आप खुद ही सोचिए, पाकिस्तानी दर्शकों के लिहाज से ही उनकी फिल्मों में ऐसे काल्पनिक और अविश्वसनीय प्लॉट रखे जाते हैं जो भारत और पाकिस्तान को जोड़ें। एग्जाम्पल के लिए सलमान खान की ब्लॉकबस्टर फिल्म बजरंगी भाईजान को ही ले लीजिए। इसमें पाकिस्तान का समूचा अमला एक हनुमान भक्त भारतीय की मदद के लिए उमड़ पड़ता है। क्या मदरसे के मौलाना, क्या वहाँ की खुफिया एजेंसी के एजेंट, यहाँ तक कि पाकिस्तानी सेना भी दुश्मनी भुलाकर बजरंगी भाईजान की मदद करते दिखती।
जबकि हकीकत में पाकिस्तान अपने ही गैर मुस्लिम नागरिकों के साथ क्या करता है ये मुझे शायद बताने की ज़रूरत नहीं। शाहरुख की वीर ज़ारा तो भारत पाकिस्तान के प्रेम की एक रोमानी कहानी, शाहरुख की मैं हूं ना तो और भी एक कदम आगे दिखती, जिसमें दिखाया गया है कि पाकिस्तान सुधर चुका है, भारत की सेना भी चीज़ों को भूल गई है, लेकिन भारत में ही कुछ अतिवादी लोग हैं जो नहीं चाहते कि दोनों देशों के बीच के रिश्ते सामान्य बन जाएं। या फिर आमिर खान की फिल्म पीके को ही ले लीजिए, जिसमें भारत के हिंदू धर्म गुरुओं पर पाकिस्तान के खिलाफ नफरत फैलाने का ठीकरा फोड़ा गया था, जबकि टीवी रिपोर्टर को उसका पाकिस्तानी प्रेमी दिलोजान से चाहता है। इतना चाहता है कि वहाँ हर किसी को मालूम है कि एक न एक दिन भारत की टीवी रिपोर्टर अपने प्रेमी की खोज में पाकिस्तान कॉल ज़रूर करेगी और पाकिस्तान एम्बेसी में फ़ोन पहुंचने का सीन बहुत ही ज़्यादा इमोशनल कर देने वाला था। अब देखिए, आमिर की फिल्म को दिखाने में पाकिस्तान का ईगो आड़े आ गया था, वो कामयाब नहीं हो पाए, लेकिन शाहरुख सलमान के लिए रास्ते अलग हैं। दोनों स्पाई फिल्में हैं, तो ये तय मान लीजिए कि उसमें आतंक का ठीकरा पाकिस्तान की बजाय अफगानिस्तान या किसी आतंकी पर सर फोड़ा जाएगा। पाकिस्तान पर जवाबदारी नहीं डाली जाएगी। अगर फिल्में वहाँ रिलीज़ हुई तो उसे देखा भी काफ़ी जाएगा और उसके पीछे जो प्रचार होगा वो भारत में भी टाइगर और पठान के लिए अलग माहौल बनाने का काम करेगा। बाकी फवाद की फिल्म तो हिट हो ही चुकी है, भारत में उनका कीवर्ड चल निकलेगा। भूत भविष्य में सरकार बदली तो यहाँ उनके जानने वाले हैं ही सही। भारत में सुपरस्टार बनने का उनका अधूरा सपना पूरा भी हो सकता है, लेकिन उसके लिए उनको नरेंद्र मोदी के हारने का इंतजार करना पड़ेगा। कांग्रेस शायद इतनी लिबरल हो सकती है कि उनको यहाँ पर एंट्री दे दे, आम आदमी पार्टी भी शायद एक बार को इतनी तगड़ी हो सकती है कि उनको एंट्री दे दे, लेकिन जब तक नरेंद्र मोदी की सरकार है तब तक तो ऐसा होने से रहा। सीधे तौर पर बात यही है कि यहाँ पर हो सकता है फवाद की मूवी को चारे की तरह इस्तेमाल किया जा रहा हो, सिर्फ इसलिए कि लोगों के अंदर ये भावना जगाई जा सके कि भैया आपको एक भारतीय मूवी देखना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सर्कस के ट्रेलर को भी देखने के बाद लोगों ने आलोचनाएं कम नहीं करी थी। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।